दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर से डिप्लोमा होल्डर्स पर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Department of Atomic Energy की तरफ से डिप्लोमा और B.B.T.E.K. वालों के लिए वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर सिविल, अलेक्रिकल, मेकेनिकल और Computer Science Engineer से लिजबल रहेंगे Fraser से लिजबल हैं आपकी डिरेक्ट भरती रहेगी और क्या बताये गया है इनके Official Notice में उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रिगुलर फोर्म में आपको जॉब सब्डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वाट्सब ग्रुप को भी जॉइन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हम हैं इनके Official Notice पर यहाँ पर आप लोग एडविटीजमें नमबर देख सकते हैं बिसिकली यहाँ पर आप लोगों के लिए एप्रेंटिस के लिए विकेंसी आई हुई है जहाँ पर वी बीटेक और डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं पहली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है computer engineers के लिए अगर आपने bbtek किया है computer engineering में या फिर आपने diploma किया है आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे नेक्स वेकंसी यहाँ पर आपके रहने वाली है सिविल इंजिनियर्स के लिए बी बी टेक वालों के लिए यहाँ पर पांच पोस्ट उपर वेकंसी है और डिप्लोमा वालों के लिए यहाँ पर दो पोस्ट उपर वेकंसी रहने वाली है अगली वेकंशी यहाँ पर आपके रहने वाली है, Electrical Engineers के लिए, यहाँ पर भी B.B.Tech और Diploma वाले लेस्बल रहेंगे Next वेकंशी यहाँ पर आपके रहने वाली है, Electronic and Communication Engineers के लिए यहाँ पर VB Tech वालियों के लिए 5 पोस्ट उपर वेकेंसी है और Diploma वालियों के लिए 2 पोस्ट उपर वेकेंसी है Next वेकेंसी यहाँ पर आपके रहने वाली है Mechanical Engineers के लिए यहाँ पर भी VB Tech और Diploma वाले अपलाई कर पाएंगे last vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है instrumentation and control engineers के लिए यहाँ पर B.E.B.T.E.K. वालों के लिए दो post over vacancy है और diploma वालों के लिए भी यहाँ पर दो post over vacancy है बाकी आप लोग यहाँ पर qualification में देख सकते हैं अगर आपने B.E.B.T.E.K. किया है relevant branch में या फिर आपने diploma किया है relevant branch में आप लोग यहाँ पर reusable रहेंगे next अम बात कर लेते हैं आपके monthly stipend के बारे में तो diploma holders को monthly stipend यहाँ पर 12,000 रुपे प्रतिमन्थ मिलने वाला है और B.E.B.T.E.K. वालों को monthly stipend यहाँ पर 13,500 रुपे प्रतिमन्थ मिलने वाला है तो जिन भी दोस्तों ने हमारे B.E.B.T.E.K. या फिर डिप्लोमा किया है आप 2022, 23 या फिर 2024 के पास आउठें आप लोग यहाँ पर reusable रहेंगे बात कर लेते हैं आपके apply process के बारे में तो apply process यहाँ पर आपका online रहने वाला है form online होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 22 जून से last date यहाँ पर आपकी 21 जूलाई रहेगी interested or reusable candidate यहाँ पर apply कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं next video में